हेलो अब्रीबन आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे पीरेट्स ऑफ ग्रोथ के बारे में यानि कि कुछ ऐसा समयकाल जिसमें वच्चे की ग्रोथ होती है और उसको पर्टिकोलर एज में पर्टिकोलर नाम दिया दा है जैसे कि हम कहते हैं कि निवोर्ण आ गया निवोर्ण का क्या मतलब है निवोर्ण किस एज को कहते है या परी इसकुल किस एज को कहते है निवोर्ण, इनफैंसी, टोडलर है एम्ब्रियो है, फीटर्स है और एडल्स हैंस हम किस एज को कहेंगे तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि particular किस age में कितना growth हो रहा है हलाकि हम यहाँ पर यह नहीं बताऊँगा मैं आपको कि particular age में इतना growth हो रहा है वो एक next video में हम discuss करेंगे बहुत अच्छे से discuss करेंगे किस age में कितना बच्ची को बढ़ जाना चाहिए कितना उसका development हो जाना चाहिए कितना उसका physically और psychological या फिर social development उसका होना चाहिए लेकिन हम यहाँ पर किवल बात करें कि particular किस age में एक particular नाम दिया जा रहा है तो prenatal की बात करें प्री नेटल के अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना होगा प्री नेटल याने के conception to worth कंसप्शन से लेकर के वर्थ तक की जो age होती है उसे हम प्री नेटल के category में रखते हैं अब इसे हमने दो या तीन में divide कर दिया तीन याने की ओवम एंब्रेयो फिटस के बाद अब यहाँ पर हम बात करें ओवम की तो इसे हम दोके फिशंक के बात करें तो फॉर्टेन के पर सबी को पता है कि यहां पर होते हैं अब पर होती है अब हम बात कर लेते हैं Prenatal period से यानि कि 22 weeks से लेकर के 7 days afterwards यानि कि जब gestational age 20 weeks के बाद से हम मानेंगे गिनेंगे और afterwards वर्थ यानि seven days तक हम इसे परिनेटल फीरेट से यानि 20 weeks of gas station to seven day after वर्थ WHO 1988 इसे gas station को कई लोग gestational age भी कहते हैं तो यह पर confusion नहीं होना है जो जैसे बोलता है आप उसको अच्छे तरीके से समझें अगर हम बात करें postnatal के बारे में तो postnatal का मदलब होता है just after worth बच्चे का जन्म हो चुका है और इसे हम postnatal के category में रखते हैं इसे भी हमने चार ages में divide किया हुआ है new born, infancy, toddlers and preschool age new borns की बात करें तो यहाँ पर 28 days जो first 28 days यानि four weeks होते हैं उन्हें हम कहते हैं ऐसे बच्चों को कहते हैं new borns की category में रखा गया है और अगर जिनकी उम्र first year यानि 12 महीने यानि एक year से कम है उन बच्चों को हम infancy की category में रखते हैं और अगर हम बात करें टोडलर की तो टोडलर को हम एक साल से लेकर के तीन साल के बच्चे को हम टोडलर कहते हैं टोडलर एक ऐसा word है जिसमें बच्चे चलना सीखते हैं और अनिस्टेडिवाग यानि कि एस्तर चल पाते हैं सही से چल पाते हैं कुछ नहीं चल पाते हैं लिए स्कूल में या आगनवाडी केंड्रों में उनको भेज देते हैं जिससे कि वो पकरना सीखें, कुछ नगोछ सीखें, यानि पैन पकरना सीखें, चौक पकरना सीखें, ठीक है, तो इसे हम कहते हैं, pre-school age तीन से 6 years की age में, और school age की बात करें, वो girls के लिए जो होता है, वो 6 to 10 years होता है, voice की बात करें, तो यहाँ पर 6 to 12 years होता है, यानि कि इस age में बच्चो को school भीज देना चाहिए, बच्चों को school admission करा देना चाहिए, अगर adolescence की बाद करें, तो यहाँ पर 10 to 19 years, जो adolescence, जो young age की तरफ जो जा रहे हैं, जिसे हम किशूरा अवस्था कहते हैं, adolescence यानि कि किशूरा अवस्था जिसे कहते हैं, इसे इसमें पुबर्टी से रेलेक्टर है, पुबर्टी डबलमेंट है, साइकोलोजिकल डबलमेंट है, सोशल डबलमेंट है, और फिजीकल भी डबलमेंट है, एडुलिशन्स में, ठीक है, तो यह कुछ ages हैं, यहाँ पर हमें ध्यान रखना होगा, periods of growth के बारे में, प्रिनेटल, पेरिनेटल, और इसके बाद में हम आते हैं, इसके बाद आते हैं, इसके बाद आते हैं, एडुलिशन्स के बारे, तो यह कुछ important topic, आपको याद रखने के लायक काम आएगा कहीं न कहीं, क्यों? अच्छा, यह काम कहां पर आएगा यह topic, मान देजे, आपके पास एक बच्चा आता है, और बच्चा infancy है, first year है, एक साल का बच्चा है, आप उसे कैसे पेंचान होगे, कि एक साल का बच्चा है, यह नहीं है, अब age से यहाँ पर हम correlate करें, तो यहाँ पर आपको ध्यान लगना होगा, कुछ ऐसे, आपने सुना है कि बच्चे के सिर में और यहाँ पर यहाँ पर पीछे गंड़ा होता है, common भासा में समझ लेजे, गंड़ा होता है, वो गंड़ा एक 6 मैने में भरता है एक 18 मैने में भरता है, अगर बच्चा 18 मैने का है, तो एक साल का बच्चा अगर यहाँ पर है, मान लेजे, एक साल का बच्चा मारे पास आता है, तो वो हमें देखने को मिलेगा, समझ लेगे बात को, और अगर वो एक साल से कम है, तो दूसरा भी मिलेगा, और मान लेजे, अगर एक साल से उपर जाता है तो किवला मैं एक मिलेगा जो अठरा महीने में बरता है समझेंगे कि कौन सा अठरा महीने में बरता है कौन सा च्छे महीने में बरता है कौन सा बारा महीने में बरता है ठीक है तो इस तरीके से हम एज का भी पता लगा सकते दूसरा अगर हम बात करें कि हमें कैसे बता लगएगा बच्चा pre-school age में है pre-school age यानि 3-6 years की जो उमर है वो pre-school age होती है यहाँ पर बच्चों के teeth होते हैं बच्चों के teeth कुछ ऐसे होते हैं जो particular age तग वो गिर जाते हैं तूट जाते हैं जिसे हम milk के दाद या दूद के दाद भी बोलते हैं ठीक है तो एक particular age की हिसाब से भी कई सारे डिफ्रेंश चीजा डिफ्रेंशियेट होते हैं और मैं आशकरता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए बहुत कुछ सिखाने वाला होगा बहुत informative होगा Thank you for watching